हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel L W D job में। डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन समग्र शिक्षा की तरफ से vacancy आई है। प्राइमरी स्कूल टीचर्स में एक सौ तिरेपन vacancy पर, अपर प्राइमरी स्कूल टीचर में एक सौ अड़तीस vacancy जारी की गई है। Hindi medium, English medium pass candidate बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। P R T, T G T, P G T, N T T की पोस्ट है। पूरे भारत में जिस भी राज्य से आप बिलोंग करते हैं, आपने बीएड किया है, बीटीसी किया है, डीएलएड किया है, स्पेशल एजुकेशन में बीएड किया है, तो यहाँ पर आप आवेदन कर पाएंगे। last date पहले छह मार्च दो हज़ार चौबीस थी, अभी जो है date को बढ़ा दिया गया है, अट्ठाईस मार्च दो हज़ार चौबीस कर दी गई है। तो चलिए देख लेते हैं जिन्होंने पहले नोटिफिकेशन नहीं देखा था। यहाँ पर आप देखें छह मार्च दो हज़ार चौबीस जो है last date थी सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन की। अभी जो इसे एक्सटेंडेड कर दिया गया है अट्ठाईस मार्च दो हज़ार चौबीस थर्सडे तक के लिए, ठीक है। यहाँ पर जो है सबसे पहले आप लोगों को क्वालिफिकेशन से पहले बता देते हैं, प्राइमरी स्कूल टीचर की vacancy है जहां English medium, Gujarati medium, Hindi medium pass candidate apply कर सकते हैं। सभी सब्जेक्ट की vacancy है। अपर प्राइमरी में English medium pass candidate English, science, math, social science के लिए अप्लाई कर पाएंगे और हिंदी मीडियम कैंडिडेट जो है केवल इंग्लिश, साइंस, मैथ्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। मराठी मीडियम कैंडिडेट जो है English, science, maths and social science के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपने जो है अपना देख लिया कि जिस मीडियम से आप पढ़े हैं उसी मीडियम में आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। प्राइमरी टीचर्स की जो vacancy है एक सौ तिरेपन है और अपर प्राइमरी टीचर्स की vacancy जो है एक सौ अड़तीस है। तो टोटल जो है दो सौ इक्यानवे नंबर ऑफ वैकेंसीज जारी की गई हैं। Vacancy कहां से आई है? तो U T U T administration of Dadra and Nagar Haveli and Daman and Diu, directorate of education Samagra Shiksha के तहत एक vacancy है। पूरे भारत में कहीं से भी आप बिलोंग करते हैं, अप्लाई करना चाहते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। तेईस हज़ार यहाँ पर सैलरी यहाँ पर दी जाएगी। क्वालिफिकेशन देख लेते हैं प्राइमरी स्कूल टीचर्स के लिए। ट्वेल्थ आपका होना चाहिए, दो साल का डिप्लोमा एलिमेंट्री एजुकेशन में आपका मांगा गया है। बीएड वाले अप्लाई कर सकते हैं, स्पेशल एजुकेशन में डिप्लोमा वाले अप्लाई कर सकते हैं, बीएड वाले भी जो है प्राइमरी में अप्लाई कर सकते हैं। ग्रेजुएशन पचास परसेंट मार्क्स के साथ में और बैचलर ऑफ एजुकेशन बीएड वाले बिल्कुल प्राइमरी में एक सौ तिरेपन पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद जो है यहाँ पर एज लिमिट जो है तीस साल कहा गया है और upper age limit is relaxable as per the order and instruction issued by the central government from time to time. तो यहाँ पर भारत सरकार की तरफ से uh, जो ऊपरी आयु सीमा में छूट रहती है तो कैटेगरी वाइज यहाँ पर रहेगी।
नेक्स्ट जो है यहाँ पर टेट भी जो है आपका क्वालिफाई होना चाहिए, सी टेट है या आपके राज्य का टेट है आपका यहाँ पर मांगा गया है, ठीक है, प्राइमरी टीचर्स के लिए। अपर प्राइमरी टीचर्स के लिए जो कि एक सौ अड़तीस vacancy है, ग्रेजुएशन आपकी होनी चाहिए, B A B S C B com, दो साल का एलिमेंट्री एजुकेशन अगर आपका है तो भी अपर प्राइमरी स्कूल टीचर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपने बी एड किया है तो भी अप्लाई आप कर सकते हैं, बी एल एड किया है तो भी अप्लाई कर पाएंगे, B A B Ed, B S C B Ed और बी कॉम बी एड वाले भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। और आयु सीमा यहाँ पर भी जो है तीस साल है जनरल कैटेगरी की। नेक्स्ट एसेंशियल क्वालिफिकेशन में टेट भी जो है आपका होना चाहिए अपर प्राइमरी स्कूल टीचर्स के लिए। The candidate should have passed the teacher eligibility test conducted by central government के द्वारा सी टेट या फिर अदर स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा, जैसे कि हरियाणा में हरियाणा टेट चलता है, rajasthan में reet चलता है, उत्तर प्रदेश में यू पी टेट है, ठीक है, इस तरीके से। तो आपका टेट जो है क्वालिफाई होना चाहिए किसी भी राज्य का। बाकी जो है जो नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं तो यहाँ पर कैटेगरी वाइज जो है यह भी आपको नजर आएंगी, जैसे कि प्राइमरी स्कूल टीचर के लिए एस सी में बाईस सीट है, एस टी की ग्यारह है, ओ बी सी की इकतालीस है, ई डब्ल्यू एस की जो है पंद्रह है और अनरिजर्व कैटेगरी की जो है चौंसठ है। अपर प्राइमरी के लिए जो है आप देखें तैंतालीस जो सीट है एस सी की है और इक्कीस एस टी की है, ओ बी सी की अठहत्तर है, ई डब्ल्यू एस की उनतीस है, ई डब्ल्यू एस की उनतीस है और अनरिजर्व कैटेगरी सामान्य इनकी एक सौ बीस है। अब कैसे अप्लाई करना है, तो एप्लीकेशन फॉर्म नीचे दिया हुआ है, इसे आप जो है डाउनलोड करके आपको फिल करना है और ये एड्रेस है इस पर भेज देना है। डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन, लेखा भवन, छियासठ K V road, Amli, Silvassa, room number three one two, D N H और directorate of education, Shiksha Sadan, behind collectorate, Moti Daman. ठीक है, अभी date जो है वो बढ़ा दी गई है, मैंने आप लोगों को दिखा दिया है सबसे ऊपर। इसकी जो है ऑफिशियल चार वेबसाइट है, किसी पर भी आप विजिट कर सकते हैं, एप्लीकेशन फॉर्म आप लोगों को मिल जाएगा। ये देखिए एप्लीकेशन फॉर्म नीचे ही है, ये एप्लीकेशन फॉर्म है और date जो है वो दोबारा से आपको दिखा देती हूँ कि date जो है वो बढ़ा दी गई है, जो नोटिस जारी किया गया है। पहले ये छह मार्च दो हज़ार चौबीस थी, अभी जो है इसे बढ़ाकर अट्ठाईस मार्च दो हज़ार चौबीस किया गया है। तो कॉन्ट्रैक्ट बेस पर ये vacancy है फिलहाल, लेकिन यहीं पर जो है vacancy परमानेंट भी आती है। तो मुझे लगता है कि जो भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहते हैं बिल्कुल अप्लाई करें। हो सकता है कि शॉर्ट टर्म कॉन्ट्रैक्ट जो है रहे, उसके बाद जो है इसे बढ़ा दिया जाए, परमानेंट कर दिया जाए। हो सकता है यही टीचर्स हो जिन्हें परमानेंट किया जाता है।
तो बाकी जो है आप देख लें अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं। लिंक आप लोगों को शेयर बिल्कुल किया जाएगा। बहुत सारे कैंडिडेट की जो है job लगी है वीडियो के माध्यम से। बहुत सारे वीडियो आप लोगों के लिए बनाए जाते हैं। जैसे ही नोटिफिकेशन जारी होता है शिक्षक भर्ती का किसी भी राज्य का, तो आप लोगों तक सूचना पहुंचाई जाती है। अलग अलग डिपार्टमेंट की vacancy जो कि आप लोगों तक नहीं पहुंचती है तो मैं आप लोगों को समय पर बताती हूं। तो बने रहें चैनल पर, सभी की job जो है वो बिल्कुल लगेगी। सब्जेक्ट जो है आप देखते रहें, आपके राज्य की vacancy है तो भी आप जो है देखते रहें, और नहीं है तो बाकी जो है ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें। Thank you.